नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल Rankers Bseb में। आज का क्लास है क्लास 12th physics chapter 1 का लास्ट लेक्चर है। इस वीडियो में फिजिक्स चैप्टर 1 का खत्म कर देंगे और अगला वीडियो में एक्टिव इसका लेकर आएंगे। तो ये लास्ट सेशन है फिजिक्स क्लास 12th chapter 1 विद्युत आवेश तथा क्षेत्र का। तो लास्ट लेक्चर है विद्युत द्विध्रुव पढ़ेंगे। विद्युत द्विध्रुव क्या है? विद्युत द्विध्रुव क्या है? दो परिमाण में समान किंतु प्रकृति में विपरीत आवेशों को अल्प दूरी पर रखा जाए तो वे एक विद्युत द्विध्रुव की रचना करते हैं। दो परिमाण में समान किंतु प्रकृति विपरीत आवेशों को अल्प दूरी पर रखा जाए तो वो एक विद्युत द्विध्रुव की रचना करते हैं। जैसे यहाँ पर देख लीजिए, एक रखा गया है टू एल है और एक प्लस है, एक निगेटिव है, तो समान रचना कर ही रहा है। तो विद्युत द्विध्रुव पढ़ लिए। अब पढ़ेंगे विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण किसे कहते हैं? दोनों आवेशों के बीच की दूरी का गुणनफल। दोनों आवेशों के बीच, सॉरी दोस्तों ये नहीं हुआ, एक आवेश तथा एक आवेश अथवा दोनों आवेशों के बीच की दूरी का गुणनफल, एक आवेश तथा दोनों आवेशों के गुणनफल विद्युत द्विध्रुव के आघूर्ण कहलाता है। समझ गए विद्युत ध्रुव क्या है? और यह एक सदिश राशि है, वेक्टर क्वांटिटी, जिसकी दिशा धनावेश से ऋणात्मक की ओर होती है। समझ गए विद्युत ध्रुव आघूर्ण क्या कहते हैं और सदिश राशि है। विद्युत, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण को P से प्रदर्शित किया जाता है। P बराबर Q आवेश टू एल, तो P बराबर टू क्यू एल, तो मात्रक इसका कूलाम मीटर और बीमा एटी, एटी एल। समझ गए। और अगला टॉपिक है एक समान विद्युत क्षेत्र में स्थित, एक समान विद्युत क्षेत्र में स्थित द्विध्रुव आघूर्ण पर लगने वाला प्रत्यानयन बल या बल युग्म का आघूर्ण। एक समान विद्युत क्षेत्र में स्थित द्विध्रुव पर लगने वाला प्रत्यानयन बल या बल युग्म का आघूर्ण। एक समान विद्युत क्षेत्र में स्थित विद्युत द्विध्रुव पर एक बल युग्म कार्य करता है जो उसे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पर संरेखित का प्रयत्न करता है। इससे इस बल को, जैसे यहाँ चित्र के मा इस बल को क्या कहते हैं, प्रयत्न बल तथा अथवा प्रवृत्ति तथा बल युग्म का आघूर्ण, बल युग्म का आघूर्ण कहते हैं। इसे टी से प्रदर्शित करते हैं। समझ गए ये क्या हुआ? ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, हाँ ये इम्पोर्टेंट है। चलिए, हाँ ये इम्पोर्टेंट है दोस्तों, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। विद्युत द्विध्रुव के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत द्विध्रुव के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता उत्पन्न हो गई वो क्या है? माना एक विद्युत द्विध्रुव के पर विद्युत परावैद्युतांक के माध्यम में स्थित है। विद्युत द्विध्रुव के क्यू वन क्यू माइनस आवेश सूक्ष्म की दूरी टू एल पर स्थित है। इसके मध्य बिंदु से आर दूरी पर एक स्थित एक बिंदु क्यू वन क्यू पी है, जिस पर हमें परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ठीक है, तो ये सब ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है उतना, हाँ इम्पोर्टेंट आपको हम सिर्फ पढ़ाएंगे। आज का क्लास ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं होगा, हाँ ये इम्पोर्टेंट है। तो ये समझ गए क्या होगा। विद्युत द्विध्रुव के कारण उत्पन्न माना कि विद्युत के परिवहन के माध्यम में स्थित विद्युत द्विध्रुव के क्यू वन क्यू वन है, आवेश सूक्ष्म दूरी पर टू एल पर स्थित है। टू एल कहाँ है तो आप देख सकते हैं टू एल, टू एल आपको दिखा देते तभी आपको समझ आएगा। चलिए आगे के चित्र में टू एल दिखाते हैं। तो टू एल दिखाने पहले सब पढ़ लेते हैं। सतत आवेश वितरण, सतत आवेश वितरण, आवेश का वितरण तीन प्रकार से होता है, एक विमीय, द्विविमीय, त्रिविमीय। ठीक है, एक विमीय आवेश, एक विमीय आवेश को रेखीय वितरण और द्विविमीय आवेश को क्षेत्रफल वितरण तथा त्रिविमीय आवेशों का आयनिक वितरण कहते हैं। समझ गए, आवेश का वितरण तीन प्रकार, एक विमीय, द्विविमीय, त्रिविमीय। एक विमीय आवेश को रेखीय वितरण, द्विविमीय आवेश को क्षेत्रफलीय वितरण और त्रिविमीय आवेश को आयतनिक वितरण। पहला है रेखीय, रेखीय आवेश घनत्व। यदि आवेश का वितरण एक सरल रेखा के अनुदिश होता है तो एकक एकांक आवेश पर रेखीय बल का घनत्व उसे डेल्टा से प्रदर्शित करते हैं। डेल्टा बराबर क्यू बटे एल यानी आवेश बटे लंबाई। तो इसका जो मात्रक होगा, मात्रक क्या है, किलोमीटर। तो पृष्ठीय आवेश घनत्व इसके बाद हम पढ़ेंगे। तो चलिए पृष्ठीय आवेश घनत्व पढ़ते हैं। यदि आवेश का वितरण किसी समतल या वक्र पृष्ठ पर हो तो एकांक क्षेत्रफल पर आवेश को पृष्ठीय आवेशों का घनत्व कहते हैं। इसे एन से प्रदर्शित करते हैं। आर बराबर क्यू बटे ए है। इसका जो मात्रक है उसको अभी बता देते हैं। मात्रक किलोमीटर स्क्वायर हो जाएगा। और आयतन आवेश घनत्व क्या है ये भी पढ़ लेते हैं, एकदम शॉर्ट रिवीजन है। यदि आवेश का वितरण किसी वस्तु के आयतन में हो तो प्रति एकांक आयतन आवेश को आयतन आवेश घनत्व कहते हैं। इसे डेल्टा से प्रदर्शित किया जाता है। डेल्टा क्यू बटे भी, भी से वॉल्यूम होता है, किलोमीटर क्यू होता है। आवेश का क्वांटीकरण लास्ट, लास्ट है। आवेश का क्वांटीकरण जितना भी पढ़ाएं उतना में ये बहुत ही नब्बे परसेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इससे पूछता है। आवेश को क्वांटीकरण किसे कहते हैं? भौतिकी आधार पर आवेश का रखने वाली किसी वस्तु पर कुल आवेश मूल आवेशों का पूर्ण गुणज होता है। जैसे Q बराबर प्लस एन ये हो गया, तो जहाँ एन बराबर नंबर हो गया एक दो तीन, कुछ भी हो सकता है। और ये मूल आवेश और मूल आवेश का मान एक पॉइंट छः दस पर माइनस नौ कूलाम। तो पढ़ लिया आवेश का क्वांटीकरण क्या होता है। भौतिक आवेश करने वाले किसी वस्तु पर कुल आवेश जितना होता है वो गुणज, गुणज को हम कहते हैं। जैसे हम देख लीजिए नंबर आपको दिखा रहा है एन मतलब समझिए नंबर संख्या एक दो तीन चार ऐसे ही रहेगा। और ई मूल आवेश है तो मूल आवेश का चार वन पॉइंट सिक्स गुने दस पर पावर माइनस नौ कूलम। आवेश का संरक्षण, आवेश संरक्षण के नियम के अनुसार आवेश को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही ना ही नष्ट किया जा सकता है। किसी वस्तु का नेट आवेश उस वस्तु पर उपस्थित सभी आवेशों का बीजगणितीय योग होता है। आवेश का संरक्षण ये इतना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा। आवेश का संरक्षण अब की बार सौ परसेंट गारंटी है, पचास नंबर का पूछेगा। तो आज का चैप्टर खत्म होता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और कल का सेशन नहीं देखना भूलिए, क्योंकि कल का सेशन में ऑब्जेक्टिव हम लेकर आएंगे। तो चलिए आज का वीडियो कल तक खत्म। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Notes दिया गया डिस्क्रिप्शन।